सभी परियोजना इन मायनों में काफी एहम हैं जिनमें रुद्राक्ष इंटरनाशनल कन्वेंशन सेंटर भी जिसमें शामिल हैं ताकि लोग यहाँ पर सिर्फ धर्म के लिए आस्था के लिए ही नहीं आएं बलकि यहाँ पे काम के साथ साथ पर्यटन को जोड़ा जा सके तो और धाचागत विकास के लिहाज से आज उद्खाटन और शिला नयास होने वाली परियोजनाए अत्यंत महत्वण हैं क्योंकि यहाँ से वारा नसी एक अलग दौर में प्रवेश इन मायनों में करेगा कि लोग यहाँ पर अलग-अलग शेत्रों से अलग-अलग जरियों से आ सकते हैं चाहे उनमें रोरो वैसल हो जिसमें गंगा नदी पर परेटन को आगे बढ़ाने की बात है यहाँ पर यहाँ पर मेडिकल हो चाकि आसपास के पुरवांचल के क्षित्रों के लोगों को स्वास्ते सुविधाय हो सकें दोजा चौधा के बाद भी हमने देखा प् मात्री मृत्युदर, शिशु मृत्युदर को भी कम किया जा सके और सतत्विकास लक्षों के साथ जोड़ते हुए उस मोचे पर और ज्यादा काम किया जा सके इसलिए सौ बैट का मेटरनल एंड चाइल के सेंटर भी हॉस्पिटल भी है जिसका आज मानने प्रधान मंतरी ज कीवन को आसान करने के लिए उन तक पेजल पहुंचाने के लिए ये इस से जुड़ी पर योजनाओं का भी आज प्रधान मंतरी जी लोकारपन भी करेंगे कुछ योजनाओं का शिला नियास भी किया जा रहा है लेकिन इन सबसे हटकर अगर हम 2014 के बात से ही देखें तो हम यह पाते हैं कि वारा नसी में चाहे हम सीवरेच की बात करें चाहे यहां पर जल देने की बात हो या सोलर प्लांट्स की बात हो या सड़कों के चौड़ी करन की बात हो तमाम अलग-अलग मोर्चों पर जो योजनाओं आगे बढ़ा रही हैं वो बहुत ही विववस्थित योजनागत तरीके से इस तरह से आगे बढ़ाई गई हैं ताकि वारा नसी के साथ-साथ पूरा पूर्वांचल इससे लाभानवित हो सके प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी जो अब यहां सभागार में पहुँच चुके हैं यहां पर जन सभास्थल पर पहुँच चुके ह हैं और अब मंच पर प्रधान मंत्री ची का आगमन हो रहा है इंतजार क्योंकि अपसे कुछ ही पलों बाद मिलेगी पंद्रा सौ करोड की परियोजनाओं की सौगात वारा नसी को काशी को और पूर्वांचल को हरा हरा बाहादे जोल्दा तालियों के साथ प्रधान मंत्री जी का स्वागत किया जा रहा है मानने प्रधान मंत्री जी का स्वागत काशी के लभढ़ा और शांक धोने और तालियों के साथ प्रधान मंत्री का स्वागत हरा हरा माँड़ भारत मथा की वन्दे जो बहुत बहुत स्वागत अभीननदन वंदन माननी प्रधान मंत्री जी काशी की इस नगरी में जो आपकी नगरी है आपके चरणों में हमारा प्रणाम साथ ही हम स्वागत करते हैं माननी राजयपाल महोदया का माननी मुख्यमंत्री महोदय का और मंचपर आसीन माननी प्रदेश अध्यक्ष भारती जनता पार्टी बाननी श्री स्वतंत्र देव सिंग जी का मंचपर विराजमान माननी मंत्रीगर्ण माननी श्री अनिल राजवर जी माननी डॉक्टर नीलकंट तिवारी जी और माननी श्री रवेंद्री जैस्वाल जी सभी का स्वागत अभिनंदन और वंदन हम सबने देखा है कि माननी प्रधान मंत्री जी ने अपने अथक परिश्ट्रम और प्रतिबधता से विगत साथ वर्षों में काशी की इस नगरी में विकास की अविरल गंगा बहाई है हमने देखा है कि काशी नई काशी परंपरागत स्वरूप को बनाय रखते हुए आधुनिक सुविधाओं और संसाधनों से युक्त होकर आज स्मार्ट काशी के रूप में उभर रही है ये काया कल्प माननी प्रधान मंत्री जी के संकल्पों का फल है मैं माननी मुख्य मंत्री जी से अनुरोध करूँगी कि हम सब की और से माननी प्रधान मंत्री जी को अंग वस्त्र भेंट कर उनका स्वागत करें अभिनंदन करें और आप सब अपनी भावनाओं के पुष्प, जोरदार तालियों के माध्यम से मंच तक पहुचाएंगे अपने स्थान पर बैठ जाएं ये नए भारत का नया उत्तर प्रदेश है नया उत्तर प्रदेश है जो उम्मीदों को बोज नहीं मानता बलकि उसे सफलता का आधार मानता है ये नया उत्तर प्रदेश है जो प्रतिभा को प्रोधसाहन देता है और उनके स्वपनों को साकार करने के लिए अवसर और संसाधन मुहया कराता है ये नया उत्तर प्रदेश है जो नित नवीन की इरतिमानों को रचने की सामर्थ रखता है नए भारत के इस नए उत्तर प्रदेश के शिल्पकार हैं माननी मुख्यमंत्री माननी शीयोगी आदित्यनाथ जी हम बहुत ही आदर के साथ उनसे अनुरोध करेंगे कि हम सब की ओर से माननी प्रदान मंत्री जी का स्वागत करें आपकी जोरदार तालियों के साथ आदर्णिय प्रदान मंत्री जी प्रदेश की माननी राज्यपाल शिमती आनंदी बेन पतेल जी भारती जनता पार्टी के प्रदेश के अध्यक्स और विधान परिशद के माननी सदस्य सी सोतंत्र देव सिंग जी प्रदेश सरकार में मेरे सहोगी मंत्री गाण से अनिल राजभर जी डॉक्टर निल कंठ तिवाडी जी सी रविंद्र जैश्वाल जी भारती जनता पार्टी के सभी प्रदेश के प्रदादी कारी गाण जिलार महानगर के प्रदादी कारी गण और उपस्तित सभी भाईयों बहनों बाबा विश्वनात की इस पावन धर्ती पर कासी के लोक्प्रिय सांसत देश के सश्वी प्रधान मंत्री आदनिय नरेंद्र मोदी जी का मैं प्रदेश स्वास्यों की ओर से और आप सब की ओर से हिर्दे से स्वागत करता हूँ अविनंदन करता हूँ भाईो बेनो आदनिय प्रधान मंत्री जी के नेत्रत्तों में कासी ने देश और दुनिया के सामने अपनी जो नई पैचान बनाईी है इस नई कासी जो अपनी आध्यात्मिक और सांस्कृतिक विरासत को संग्रक्सित करते वे बिकास की नित नई उचायों को छूरा है वो नई कासी आज स्मार्ट कासी की रूप में प्रदेश देश और दुनिया के लिए एक मॉडल बनी भी है प्रधान मंत्री जी के विजन उनका निरंतर मार्ग दर्सन उनकी पेना आज कासी वासियों को प्रदेश वासियों को और देश वासियों को एक नई उचायों के और अग्रसर कर रहा है बिकास सोला महिनों से पुरा देश और पुरी दुनिया करोना महमारी से तरस्त है इस महामारी के इस पूरे कालखंड के दोरान पुरे देश वासियों को पुरे प्रदेश वासियों को जो योग्य मार्ग दरसन और नित्रत्व आधनिय प्रधान मंत्री जी का मिला दुनिया के तमाम देशों में नकेवल उसकी सराना हुई बलकि लोगों ने उसे आत्म साथ भी किया अपनी तमाम गस्तता के बाब जूद महामारी के इस कालखंड में कासी वासियों के साथ निरंतर संबाद कासी की निरंतर चिंता और कासी के विकास के इन सभी कारिक्रमों को आगे बढ़ाने के लिए निरंतर प्रेणा और मार्क दर्शन आज एक बार फिर आदनिय प्रधान मंत्री जी कासी की लगभग पंद्रो सो करोड उपे की परियोजनाओं के लोकारपन और सलान्यास के लिए हमारे बीच में बाबा विश्वनात की इस पावन नगरी में देश किस सांस्कृतिक राजधानी में अपना मार्क दर्शन और प्रेणा प्रधान करने के लिए हम सब के बीच में पस्तित हैं मैं सौसर पर आप सब की और से आदनिय प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से विनंदन करता हूं श्वागत करता हूं पिसले साथ वर्सों के दोरान कासी में दस हजार तीन सो करोड उपे की प्रयोजनाएं पूरी हुई हैं और लगभग दस हजार दोसो चौरासी करोड उपे की योजनाएं वर्तमान में गतिमान हैं कासी जिन बातों के लिए तरस्ता था आज वकासी अपने एक नए रूप में देश और दुनिया के लिए एक नई प्रेणा बन रही है स्वास्ट का हो, इंफ्रास्ट्रक्चर का हो, सिक्सा, पेजल हरे एक छेतर से जुड़ी भी इन प्रयोजनाओं का लोकारपन और सलान्यास का कारिकरम आज आदनिये प्रधान मंत्री जी की पेना से उनके करकमलों से यहां पर संपन्न होने जा रहा है अपनी तमाम राश्ट्य और अंतराश्ट्य बेस्तताओं के बाबजूद आदनिये प्रधान मंत्री जी ने एक संबेद अंसील जन प्रतनिधी के रूप में देश के यससरी प्रधान मंत्री के रूप में अपना समय अपने संसिद्य छेतर के लिए निकाला और समय समय पर अपना मार्क दर्शन भी देते हैं मैं इसके लिए हिर्दे से आवहार वेक्ति करते वे कासी वासियों की और से प्रधेश वासियों की और से आदनिय प्रधान मंत्री जी का आजके इस लोकारपण और सलानियस कारीकरम के उसर पर हिर्दय से श्वागत और अभिनिंदन करता हूँ, धन्यवाद जैहिं बहुत बहुत धन्यवाद माननी माननी प्रधान मंत्री जी जब काशी आते हैं तो हम सब आलहादित हो जाते हैं, अभिभूत हो जाते हैं हम उन्हें माननी प्रधान मंत्री के रूप में या माननी सांसत के रूप में ही नहीं देखते बलकि हम उन्हें अपने अभिभावक और सनरक्षक के रूप में भी देखते हैं और इसलिए वो हमेशा बहुत सारे उपहार लेकर आते हैं आज भी लगभग पंद्रह सो करोड की परियोजनाओं का उपहार लेकर वो आए हैं जिसमें से 205 परियोजनाओं जिनका वो शिला न्यास करेंगे और 78 परियोजनाओं जिनका लोकारपन करेंगे ये सारी परियोजनाओं शिक्षा, चिकित्सा, स्वास्त, पेजल, परियतन, यातायात, परिवहन, आवास से जुड़ी हैं जिससे काशी की तस्वीर भी बदलेगी और काशी निवासियों की तकदीर भी बदलेगी मैं माननी प्रधान मंत्री जी से बहुत ही आदर के साथ अनुरोध करूँगी कि बटन दबा कर इन समस्त परियोजनाओं का शिला न्यास और लोकारपन करने की कृपा करें लगबग डेड़ हजार करोड की परियोजनाओं का उपहार आज माननी प्रधान मंत्री जी दे रहे हैं बटन दब गया और बटन दबते ही शिला पटका अनावरण लगभग डेड़ हजार करोड की परियोजनाएं काशी के विकास और संब्रिधी के लिए जिसमें शामिल है अंतर राष्ट्री सहयोग और सम्मेलन केंद्र रुद्राक्ष का लोकारपन भी हम आपको बताना चाहेंगे इस कारिक्रम के बाद माननी प्रधान मंत्री जी रुद्राक्ष जाएंगे और वहाँ विधिवत उसका शुभारंब करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद माननी प्रधान मंत्री जी इन समस्त योजनाओं से काशी की तस्वीर और तक्दीर तो बदलेगी ही साथ ही पूर्वाक्नचलक शेत्र भी विकास से परिपूरित होगा सम्रिध होगा इन ही योजनाओं के बारे में विस्तृत जानकारी देने के लिए हम सब ने एक छोटी से फिल्म बनाई है आएए देखते हैं काशी के सांसत और देश के यशस्वी प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोधी जी के दूर दर्शी नेतरतों में धर्म और आध्यात्म की नगरी में विकास की अविरल धारा बह रही है प्रधान मंत्री जी के संकल्प एवं अथक प्रयासों से साथ वर्षों में इन विकास उन्मुख परियोजनाव ने काशी वासियों का जीवन बहतर बनाया है इस कड़ी में आज काशी को पून हो चुकी विभन परियोजनाव की सौगात मिल रही है 210 करोड की लागत से पून परियोजनाव में अंतरराष्ट्रिय कन्वेंशन सेंटर रूद्राक्ष गोदौलिया मल्टी लेवल टूवीलर पार्किंग एवं शहर के चार प्रमुख पार्कों का सौंधर्री करण प्रमुख है 193 करोड 37 लाख की लागत से पंच कोशी परिक्रमा मार्क का सुद्रिनी करण वारानसी गाजीपुर रोड पर तीन लेन का उपर गामी सेतु का निर्माण एवं 18 ग्रामीन सडकों के सुद्रिनी करण के साथ मरमत का कारे भीपून कर लिया गया है 149 करोड 19 लाख की लागत से मचोधरी स्मार्ट स्कूल एवं स्किल डेवलप्मेंट सेंटर राजिकी या महिला पॉलिटेक्निक में आईटी ब्लॉक लाब एवं आवासिय परिसर का निर्माण कारे पून हो गया है 102 करोड 76 लाख की लागत से ग्रामीन पेयजल योजना एवं शेहर की प्राचीन सीवर प्रणाली के नवीनी करण के कारे भी पून हो चुके हैं 52 करोड 21 लाख की लागत से बी एच यू के शिक्षकों के लिए 80 आवासिय फ्लाट एवं 100 बेड के MCH विंक का निर्माण कारे पून हो गया है 54 करोड 67 लाख की लागत से पर्यटन के विकास हेतू गंगा में रो रो बोट रामनगर से राज घाट तक क्रूज के संचालन के साथ ही 84 घाटों पर साइनेच एवं शेहर के 6 स्थानों पर LED स्क्रीम तथा साउंड सिस्टम एवं रामेशवर में पर्यटन विकास के कारे भी पून कर लिये गए हैं 35 करोड 36 लाख की लागत से नगर के 14 असपतालों में PSA Oxygen Plant, Central Jail की प्रमुख दीवार के बाहर एक और नई दीवार का निर्माण करोंदी के ITI परिसर में Driving and Training Institute की स्थापना के साथ ही कल्ली पुर कृषी विज्ञान केंदर का निर्माण पून कर लिया गया है पून हो चुकी इन परियोजनाओं से जहां एक तरफ काशी वासियों को शिक्षा, स्वास्थ है एवं पेय जल सहित बहतर जीवन शैली की सौगात मिल रही है तो वहीं दूसरी तरफ परेटन भी सुगम हो रहा है आईए एक नजर डालते हैं उन परियोजनाओं पर जिनका शिला न्यास आज आदर्नी या प्रधान मंत्री जी के कर कमलों से हो रहा है 186.6 करोड रुपए की पेय जल आपूर्ती, सीवर लाइन एवं स्काडा आटोमेशन की योजना 31.74 करोड रुपए से आर्थिक अपराध अनुसंधान इकाई एवं शूटिंग रेंज का निर्मान की योजना 119.76 करोड रुपए की लागत से ग्रामीन लिंक रोड का पुनर निर्मान एवं लहर तारा चौका घाट अर्बन प्लेस मेकिंग की योजना 55.88 करोड रुपए की लागत से सीपैट रसायन एवं पेट्रो रसायन विभाग एवं सबजियों के लिए करखियाव में पाक हाउस के निर्मान की योजना काशी को मिल रही इन सौगातों के लिए समस्त काशी वासी अपनी जन प्रिय सांसर एवं यशस्वी प्रधान मंत्री श्री नरेंदर मोल्दी जी के आभारी है कि इन परियुजनाओं से काशी और पूर्वान्चल का विकास गरिमा और सम्रिद्धी का एक नया आयाम जुड़ेगा नई काशी स्मार्ट काशी और भी ज्यादा विकसित होगी चुनोतियों से टकराने का साहस, संकल्पों की सिध्धी का बल और आत्म निर्भर भारत के निर्मार्व की प्रेड़ना देता है प्रामानिकता और प्रतिबधता से विभूशित माननी प्रधान मंत्री जी का व्यक्तित 136 करोड भारतियों के विश्वास की आवाज का दूसरा नाम है श्री नरेंद्र मोदी मैं बहुत ही आदर के साथ माननी प्रधान मंत्री जी से अनुरोध करूंगी कि अपने प्रेरना दाई उद्बोधन से हमारा मार्ग प्रशस्त करें सबी लोग खड़े होकर जोरदार तालियों से उनका स्वागत करें अभी नंदन करें भारत माता की यादॡ भारत माता की हार हार महादेब लंबे समय बाद आप सब लोगन से सीधा मुलाकात का आउसर मिलल हो काशी के सभी लोगन के प्रणाम हम समस्त लोग के दुख हरे वाले भोले नाथ माता अनपुर्णा के चरण में भी सीध जुगावत है यूपी की राजपाल स्रिमती आनंदिबन पतेल जी यूपी के यसस्वी उर्जावान और करमत मुख्य मंत्री स्रिमान योगी आधितिनाजी यूपी सरकार के मंत्रिगन विधायगन और बनारस के मेरे भाई और बेहनों आज कासी के विकास से जुड़े पंदरा सो करोड रुपिय से अधिक के प्रोजेश का सिलान्यास और लोकारपन करने का अवसर मुझे मिला बनारस के विकास के लिए जो कुछ भी हो रहा है वो सब कुछ महादेव के अशिरवात और बनारस की जनता के प्रयास से ही जारी है मुझ्टिल समय में भी काशी ने दिखा दिया है कि वो रुकती नहीं है वो ठकती नहीं है बहनों और भाईयों बीते कुछ महिने हम सभी के लिए पूरी मानवजाद के लिए बहुत मुश्किल भरे रहे हैं कुरोना वाइरस के बदलते विए और खतरनाग रूप ने पूरी ताकत के साथ हमला किया था लेकिन काश्ची सहीत यूपी ने पूरे सामर्थ के साथ इतने बड़े संकट का मुकाबला किया देश का सबसे बड़ा प्रदेश जिसकी आबादी दुनिया के दरजनों बड़े बड़े देशों सभी जादा हो वहाँ कोरोना की दूसरी वेव को जिस तरह यूपी ने संभाला सेकंड वेव के दौरान यूपी ने जिस तरह कोरोना संक्रमन को फैलने से रोका वो अभूत पुर्वा है वरना यूपी के लोगों ने वो दौर भी देखा है जब दिमागी बुखार, इंसिफलाइटीस जैसी बिमारियों का सामना करने में यहाँ कितनी मुश्किले आती थी पहले के दौर में स्वास्त सुविधाओं की कमी और इच्छा शक्ती के अभाव में छोटे छोटे संकट भी यूपी में विक्राल हो जाते थी और ये तो सौ साल में पूरी दुनिया पर आई सबसे बड़ी आफ़त है सबसे बड़ी महामारी है इसलिए कोरोना से निपटने में उत्तर प्रदेश के प्रयास उलेखनिया है मैं काशी के अपने साथ्यों का यहां शाचन प्रसाशन से लेकर कोरोना युद्धाओं की संपूर्ण टीम का विशेश रुप से आभारी हूँ आपने दिन रात जुटकर जिस प्रकार काशी में व्यवस्थाएं खड़ी की वो बहुत बड़ी सेवा है मुझे आद है कि आधी रात में भी जब मैं यहां व्यवस्था से जुटे लोकों को फोन करता था तो वो मौर्चे पर तैनात मिलते थे कठिन समय था लेकिन आपने प्रयासों में कोई कमी नहीं छोड़ी आप सभी के ऐसे ही कारियों का नतीजा है कि आज यूपी में हालत फिर समनने लगे हैं आज यूपी कोरोना की सबसे ज़्यादा टेस्टिंग करने वाला राज्य है आज यूपी पूरे देश में सबसे ज़्यादा वैक्सिनेशन करने वाला राज्य है सबको वैक्सिन मुप्त वैक्सिन इस अभ्यान के माध्यम से गरीब मध्यमबर्ग किसान नवजवान सभी को सरकार द्वारा मुप्त वैक्सिन लगाई जा रही है बेहनों और भाईयों साब सफाई और स्वास्त से जुड़ा जो इंफ्रास्ट्रक्चर यूपी में तयार हो रहा है वो भविश्य में भी कोरोना से लड़ाई में बहुत मदद करने वाले हैं आज यूपी में गाउं के स्वास्त केंद्र हो मेडिकल कॉलेज हो एमस हो मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर में अभूत पुर्वस्थुधार हो रहा चार साल पहले तक जहां यूपी में दरजन भर मेडिकल कॉलेज हुआ करते थे उनकी संख्या अब करीब करीब चार गुना हो चुकी है बहुत सारे मेडिकल कॉलेजों का निर्मान अपने अलग-अलग चरणों में है अभी यूपी में करीब साड़े 500 औक्सिजन प्लांट्स साड़े 500 औक्सिजन प्लांट्स बनाने का काम भी तेजी से चल रहा है आज बनारस में ही चौदा ऑक्सिजन प्लांट्स का यहां लोकारपन भी किया गया हर जीले में बच्चों के लिए विशेश ऑक्सिजन और आईसिउ जैसी सुविधाय निर्मित करने का जो बीड़ा यूपी सरकार ने उठाया है वो भी सरानिय है कोरोना से जुड़ी नई स्वास्त सुविधाओं के निर्माण के लिए हाल में केंद्र सरकार ने तेईस हदार करोड रुपिय का विशेश पैकेज गोशित किया है इसका भी बहुत बड़ा लाब यूपी को होने वाला है साथियों काशी नगरी आज पुर्वान्चल का बहुत बड़ा मेडिकल हब बंडर ही है जिन बिमारियों के इलाज के लिए कभी दिल्ली और मुंबई जाना पड़ता था उनका इलाज आज काशी में पी उपलब्द है यहां मेडिकल इन्फा सेक्टर में आज कुछ कडिया और जुड़ रही है आज महिलाओं और बच्चों की चिकित्सा से जुड़े नए अस्पताल काशी को मिल रहे हैं इन में से सौ बेड की क्षमता बी एच्चू में और पचास बेड जीला अस्पताल में जुड़ रहे हैं इन दोनों प्रोजेक्स के सिलान्यात का सवभाग्य मुझे मिला था अब आज इनका लोकारपन भी हो रहा है बी एच्चू में जो ये नई सुभीधा बनी है थोड़ी देर बार मैं उसे देखने के लिए भी जाने वाला हूँ साथियों आज बी एच्चू में छेत्रियन नेत्र संस्थान का भी लोकारपन किया गया है इस संस्थान में लोगों को आँखों से जुड़ी बिमारियों का आधुनिक इलाज मिल पाएगा भाई और बेहनों बीते साथ सालों में काशी अपनी मौलिक पहचान बनाये रखते हुए भी विकास के पतपर तेजी से अग्रेसर है पूरे छेत्र में चाहे वो नेशनल हाइवे का काम हो फ्लाइ ओवर हो या रेल्वे ओवर बीज हो या चाहे तारों का जंजाल दूर करने के लिए पूरानी काशी में अंडर ग्राउंड वायरिंग का सिस्टेम हो पेजल और सीवर की समस्याओं का निदान हो परियतन को बढ़ाने के लिए विकास कार्य हो सभी में अभूत पुरव कार्य हुआ है इस समय भी इस खेत्र में लगभग आठ हजार करोड रुपिय की आठ हजार करोड रुपिय की परियोजनाओं पर काम चल रहा है नए प्रोजेक नए संस्थान काशी की विकास गाथा को और जीवन्त बना रहे हैं साथियों काशी की मा गंगा की स्वच्चता और सुन्दर्ता हम सभी की आकांचा भी है और प्रात्मिक्ता भी है इसके लिए सडक हो, सीवेज ट्रिट्मेंट हो पारकों और घाटों का सुन्दरी करण हो ऐसे हर मोर्चे पर काम हो रहा है पंच कोशी मार्क का चावडी करण पुरा होने से स्रद्धानुओं को भी सुविधा होगी और इस मार्क पर पढ़ने वाले दर्जनों गावों का जीवन भी आसान बनेगा वारानसी गाजीपूर मार्क पर जो सेतू है उसके खुलने से वारानसी के अलावा प्रियागराच गाजीपूर बलिया गोरतपूर और बिहार आने जाने वालों को भी बहुत आसानी होगी गोदोलिया में मल्टी लेवल टू विलर पार्किंग बनने से कितनी किच किच कम होगी ये बनारस के लोगों को भली भाती पता है वहीं लहर तारा से चौका घाट फाई ओवर के नीचे भी पार्किंग से लेकर दूसरी जन्थ विदाओं का निर्मान बहुत जल्द पूरा हो जाएगा बनारस की यूपी की किसी भी बेहन को किसी भी परिवार को सुद्ध जल्द के लिए परिशान ना होना पड़े इसके लिए हर गर जल अभियान पर भी तेजी से काम हो रहा है साथियों बहतर सुविधाएं बहतर कनेक्टिविटी सुन्दर होती गलिया और गाठ ये चीर पुरातन काशी के उस काशी की नूतन अभिव्यक्ती है शहर के साथ सो से जादा स्थानों पर एडवांस सर्विलन्स कैमेरा लगाने का काम भी तेजी से जारी है सहर में जगए जगए लग रही बड़ी बड़ी LED स्क्रीन्स और घाटों पर लग रहे टेक्नलोजी से लेज इन्फरमेशन बौर्ड ये काशी आने वालों की बहुत मदद करेंगे काशी के इतिहास वास्तू शिल्प कला ऐसी हर जानकरी को आकर्शक तरीके से प्रस्तूत करने वाली ये सुविदाए स्रद्दालूओं के काफी काम आएगी बड़ी स्क्रीन्स के माध्यम से गंगाजी के घाट पर और काशी विश्वनाथ मंदीर में होने वाली आरती का प्रसारण पूरे सहर में संभव हो पाएगा भाई और भेहनों आज से जो रोरो सेवा और क्रूज बोड का संचालन शुरू हुआ है इससे काशी का टूरिजम सेक्टर और फलने फुलने वाला है यही नहीं मा गंगा की सेवा में जुटे हमारे नाविक साथियों को भी बहतर सुविदाएं दी जा रही है डीजल नावों को सी एंजी में बढ़ला जा रहा है इससे उनका खर्च भी कम होगा परियावरन को भी लाब होगा और परियाटक भी आकरसित होंगे मैं इसके बाद थोड़ी देर में रुद्राश के रूप में इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर को भी काशी वाशियों को सौपने जा रहा हूँ काशी से विश्वस्तरियत सहित्यकार संगीतकार और अन्यक कलाओने के कलाकारों ने विश्वस्तर पर दुम मचाई है लेकिन काशी में ही उनकी कलाओं के प्रदर्शन के लिए कोई विश्वस्तरियत सुविदा नहीं थी आज मुझे खुशी है कि काशी के कलाकारों आर्टिस्टों को अपनी विद्या दिखाने के लिए अपनी कला दिखाने के लिए एक आधुनिक मंच मिल रहा है साथियों काशी के पुरातन वैभव की समुरुद्धी ज्यान की गंगा से भी जुड़ी हुई है ऐसे में काशी का आधुनिक ज्यान और विज्यान के केंद्र के रुप में भी निरंतर विकास जरूरी है योगी जी की सरकार इस सरकार आने के बाद इस दिशा में जो प्रयास हो रहे थे उनमें और तेजी आई है आज भी मॉडल स्कूल आई टी आई पुली टेकनिक ऐसे अनेग संस्तान और नई सुविधाय काशी को मिली है आज स्रीपेट के सेंटर फर्स किलिंग और टेकनिकल सपोर्ट की जो आधार सिला रखी गई है ये काशी नहीं पुरवान चल के अवद्यों की विकास को भी उर्जा देगा ऐसे संस्तान आत्म दिर भर भारत के निर्मार के लिए कुशल युवाओं के मैं प्रसिक्षन में काशी की भूमिका को और मजबूत करेगे मैं बनारस के युवाओं को विद्यार्थियों को स्रीपेट सेंटर के लिए विशेश रुप से बधाई देता हूँ भाई और बहनो आज दुनिया के अनेक बड़े बड़े निवेशक आत्म निर्भर भारत के महा यग्य से जूड रहे हैं इसमें भी उत्तरप्रदेश देश के अग्रणी इन्वेस्टमेंट डेस्टिजेशन के रुपे उभर रहा है कुछ साल पहले तक जिस यूपी में व्यापार कारोबार करना मुश्किल माना जाता था आज मेकिन इन्डिया के लिए यूपी पसंदिदा जगब बन रहा है इसका एक बड़ा कारण है यूपी में योगी जी की सरकार द्वारा इंफ्रास्टर्टर पर फोकस सडक, रेल और हाइवे कनेक्टिविटी में आए अभूत्पुर्व सुधार से यहां का जीवन तो आसान हो रहा है कारोबार करने में भी अधिक सुविदा हो रही है यूपी के कौने कौने को चौड़ी और आदुनिक सडकों एक्सप्रेस वे जोडने का काम यहां तेजी से चल रहा है डिफेंस कोरिडोर हो पुर्वांचल एक्सप्रेस वे हो या बुंदेल खंड एक्सप्रेस वे गौरकपुर लिंक एक्सप्रेस वे हो या गंगा एक्सप्रेस वे ये इस दसक में उत्तर प्रदेश के विकास को नई बुलंदी देने वाले इन पर सिर्फ गाडिया ही नहीं गाडिया ही चलेगी ऐसा नहीं बलकि इनके इर्दगिर आत्म निर्भर भारत को ताकत देने वाले नए अउद्यों की क्रस्टर भी तैयार होंगे भाई और बहनों आत्म निर्भर भारत में हमारी खेती से जुड़े इंफ्रस्रक्चर और क्रशी आधारित उद्योगों की भी बड़ी भूमी का होने वाली है हाल में ही केंद्र सरकार ने क्रशी इंफ्रस्रक्चर के ससक्तिकर्ण को लेकर बड़ा फैसला लिया है देश में आधुनिक क्रशी इंफ्रस्रक्टर के लिए जो एक लाग करोड रुपिय का विशेश फंड बनाया गया है उसका लाप अब हमारी क्रशी मंडियों को भी मिलेगा ये देश की क्रशी मंडियों के तंत्र को आधुनिक और सुवीदा संपन बनाने की तरफ एक बहुत बड़ा कदम है सरकारी खरीच से जुड़े सिस्टम को बहतर बनाना और किसानों को अधिक विकल्प देना ये सरकार की प्रात्पिक्ता है इस बार धान और गेहू की रिकॉर्ड सरकारी खरीच इसी का परिणाम है साथियों कृसी से जुड़े इंफरस्टेक्चर को लेकर भी यूपी में निरंतर काम चल रहा है वारानसी हो, पुरवान चल हो, यहाँ पेरिशेबल कार्गो सेंटर, इंटरनेशनल राइस सेंटर जैसी अनेक आधुनिक व्यवस्ताएं आज किसानों के काम आ रही है एक प्रयासों के कारण हमारा लंगड़ा और दशरी आम आज उरोप से लेकर खाड़ी देशों में अपनी मिठाद बढ़ रहा है आज जिस मेंगो एंड वेजटेबल इंटिग्रेटेड पैक आउस का सिलान्यास किया गया है वही छेत्र को एग्रो एक्सपर्ड हब के रुप में विक्सित करने में मदद करेगा इससे विशेश रुप से छोटे किसानों जो फल सब्जी उगाते हैं उनको सबसे अधिक लाब होगा साथियों काशी और पूरे यूपी के विकास के इतने सारे कामों की चर्चा मैं इतनी देर से कर रहा है लेकिन ये लिस्ट इतनी लंबी है कि इतनी जल्दी खत्म नहीं होगा जब समय का अभाव होता है तो मुझे भी कई बार सोचना पड़ता है कि यूपी के कौन से विकास कारियों की चर्चा करू कौन से कारियों की चर्चा छोड़ दू ये सब योगी जी के नित्रुत्व और यूपी सरकार की कारियन निष्ठा का कमाल है भाई और भेनों ऐसा नहीं है कि 2017 से पहले यूपी के लिए योजनाई नहीं आती थी पैसा नहीं बेजा जाता था तब भी 2014 में हमें सेवा करने का मुए कामिला तब भी दिल्ली से इतने ही तेज प्रयास होते थे लेकिन तब लखनों में उनमें रोडा लग जाता था आज योगी जी खुद कड़ी महनत कर रहे हैं कासी के लोग तो देखते ही हैं कैसे योगी जी लगातार यहां आते हैं एक एक विकास योजना की समिछा करते हैं खुद उर्जा लगाकर कामों को गती देते हैं ऐसी ही महनत ये पूरे प्रदेश के लिए करते हैं हरे एक जिले में जाते हैं हरे एक काम के साथ खुद लगते हैं यही वजह है कि यूपी में बढ़लाओ के ये प्रयास आज एक आधुनी यूपी बनाने में तेजी से आगे बढ़ रहे हैं आज यूपी में कानून का राज है माफिया राज और आतंकवाद जो कभी बेकाबु हो रहे थे उन पर अब कानून का सिकंजा है बेहनों बेटियों की सुरक्षा को लेकर माबाप हमेशा जिस तरह डर और आशंकाओं में जीते थे वो स्थिती भी बदली है आज बेहन बेटियों पर आँख उठाने वाले अपरादियों को पता है कि वो कानून से बच नहीं पाएंगे एक और बड़ी बात यूपी में सरकार आज ब्रस्टा चार और भाई भतीजा बात से नहीं विकास बात से चल रही है इसलिए आज यूपी में जनता की योजनाओं का लाफ सीधा जनता को मिल रहा है इसलिए आज यूपी में नए नए उद्योकों का निवेश हो रहा है रोजगार के अउसर बढ़ रहे हैं साथियों विकास और प्रगति की सियात्रा में यूपी के हर एक नागरिक का योगदान है इसमें जन जन की भागिदारी है आपका ये योगदान आपका ये अशिरवाद यूपी को विकास की नई उचायों पर लेकर जाएगा एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी आपकी ये भी है कि आपको कोरोना को फिर से हावी नहीं होने देना है क्योंकि कोरोना संक्रमन की दर दीमी जरूर हुई है लेकिन लापरवाई बड़ी तो ये प्रचनल लहर में बदल भी सकती है दुनिया के कई देशों के ये अनुभव आज हमारे सामने हैं इसलिए हमें सारे नियम काईदों का सकती से पालन करते रहना है सबको वैक्सिन मुक्त वैक्सिन इस अभियान से भी हम सभी को जुड़ना है टी का जरूर लगवाना है बाबा विश्वनात और मा गंका का आशिरवार हम सब पर मना रहें इसी कामना के साथ आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद हार हार महादेश माननी है आपके प्रेरना दाई उद्वोधन के लिए आपका व्यक्तित्व आपकी समवेदन शील दृष्टी हमें जीवन के हर पत पर आदर शुरूब में गरिमा के साथ बढ़ने क्या मार्ग प्रशस्त करती है लगभग देड़ हजार परियोजनाओं का उपहार देकर आपने हमारे स्वर्णिम भविश्य की प्रिष्ट भूमी को प्रशस्त किया है मजबूत किया है बहुत बहुत धन्यवाद माननिये आपको हमारे प्रणाम इसी के साथ इस मंच से ये कारिकरम अब संपन होता है बहुत बहुता है